हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? आज हम आपके लिए एक नई कहानी लेके आए हैं, जिसका शीर्षक है दादी और उनका प्यारा सा मोती। आप सबको बहुत अच्छी लगेगी यह कहानी। शहर से बहुत दूर एक गांव था। उस गांव में बहुत सारे परिवार रहा करते थे। उसी परिवार में से एक घर दादी का भी था, जिसमें दादी, उनका बेटा रामू और उनकी बहू बबीता और उनका प्यारा सा पोता राघव और उनकी प्यारी सी पोती सोनम रहा करती थी और उन्हीं के साथ उनका एक छोटा सा प्यारा सा कुत्ता मोती भी रहता था। दादी मोती से बहुत प्यार करती थी और पूरा परिवार ही मोती को बहुत प्यार करता था, चाहता था उसे, और मोती भी पूरे गांव की देखभाल करता था। इसीलिए मोती सबका प्यारा बन चुका था। दादी जब भी खेतों में जाती तो मोती को अपने साथ लेकर जाती। इसी तरह मोती को हर चीज़ों का पता था कि गांव में दादी किस ओर जाती है, क्या चीज़ें लेने जाती है, और घूम फिर के दादी और मोती एक साथ वापस घर आ जाते। एक दिन क्या हुआ, दादी का पोता दादी के पास आया। राघव बोला, दादी गांव के बहुत नज़दीक एक मेला लगा है, हम सब वहां पर चलें? दादी बोली, नहीं बेटा, अभी रामू घर पे नहीं है, जब वो आ जाएगा तब हम एक साथ चलेंगे। तो दादी का पोता राघव बोला, नहीं दादी, आप प्लीज़ हमें लेकर चलो ना, हम भी आपके साथ ही चलेंगे। हो सकता है कल वो मेला ख़त्म हो जाए, फिर हम कब जाएंगे दादी, आप चलो ना, हम हम तीनों ही चलेंगे। दादी ने सोचा कि हो सकता है मेला समाप्त ना हो जाए तो मुझे राघव को लेकर जाना चाहिए। दादी ने सोनम, राघव और मोती को साथ लिया और वो तीनों चल दिए मेले की ओर। वह मेला देखने लगे, घूमने लगे और बहुत सी चीज़ें खरीदने लगे। तभी एकाएक क्या हुआ, दादी को लगा कि शायद मोती मेरे साथ नहीं है। उन्होंने जाकर राघव को आवाज दी, राघव देखो मोती कहाँ गया। राघव ने बोला, दादी कोई बात नहीं, वो सोनम के साथ होगा। दादी ने सोनम को आवाज दी, सोनम बेटा देखो मोती शायद आपके साथ है। सोनम ने कहा, नहीं दादी, वो तो मेरे साथ काफी देर से नहीं है। दादी घबरा गई, उसे लगा कहीं मेले में मेरे मोती को किसी ने चुरा तो नहीं लिया।
दादी अचानक इधर उधर देखने लगी। सोनम और राघव भी मोती को ढूँढने लगे, लोगों से पूछने लगे, क्या आपने हमारा कोई कुत्ता देखा है? हमारा सफेद कलर का, सफेद रंग का मोती देखा है? सभी लोग चकित होकर उन्हें देखने लगे। नहीं तो हमें तो नहीं मालूम। लेकिन वो लोग बहुत घबरा गए। दादी बहुत तेज तेज रोने लगी। मोती कहाँ गया तू मोती? अभी तो मेरे पास ही था, अभी तो तू यहीं था, कहाँ चला गया मोती? दादी बहुत ज्यादा परेशान हो गई और मोती को कभी इधर कभी उधर, कभी कहीं कभी कहीं देखने लगी। उसे लगा शायद इधर होगा, फिर लगा शायद उधर होगा, लेकिन मोती का कहीं पता नहीं चला। तीनों थक हार के वापस बिना मोती के घर आ गए। घर आकर भी उन्हें कहीं चैन नहीं था, बहुत ज़्यादा बेचैनी थी। लगा शायद मोती अब घर आ जाए, शायद मोती अब घर आ जाए, लेकिन मोती का कोई अता पता नहीं था। दादी ने भी खाना पीना छोड़ दिया। बिना मोती के चैन कहाँ पड़ेगा दादी को। राघव भी ना खाता था ना पढ़ता था, सिर्फ अपने मोती को ही ढूंढता रहता था। वैसे ही सोनम भी दादी कुछ मोती का पता चला, बस यही पूछती रहती थी। दादी भी चुपचाप बस अपने कमरे में पड़ी रहती थी और मोती के बारे में ही सोचती थी। उसके खाली बर्तनों को देख के दादी को बहुत रोना आता था। सोचती थी इस समय मैं मोती को ये खिलाती थी, बस यही सोच सोच के काफी दिन गुजर गए। एक दिन अचानक रात का समय था, दरवाजा अचानक खटखटाया। सब सो रहे थे। सब डर गए कि रात के समय कौन आ गया, कौन खटखटा रहा है दरवाजा इतनी तेज। तभी दादी ने कान लगाकर अचानक सुना, उन्हें मोती जैसी आवाज आई। दादी ने कहा, सुनो ये तो मेरा मोती है, खोलो दरवाजा खोलो जल्दी। रामू ने बोला, दादी रुको तो सही, देखे कौन है। दादी ने कहा, नहीं रामू नहीं, ये मोती ही है। जब दरवाजा खोला तो देखा सामने मोती खड़ा था। दादी तो खुशी से पागल हो गई और भाग के मोती को गले से लगा लिया। सब बहुत खुश हो गए। अचानक मोती को देखकर पूरा परिवार खुशी के मारे नाचने लगा और खुश हो गया। सारा परिवार मोती को देख के बहुत प्रसन्न हुआ। अगले दिन सुबह फिर वही रफ्तार, फिर वही दिनचर्या। दादी ने वैसे ही मोती को खाना डाला और रामू और बबीता अपने काम में लग गए और राघव और सोनम स्कूल की तरफ चल दिए और बहुत खुश कि जैसे आज हमारा मोती घर आ गया है तो आज हम बहुत खुश हैं। अगले दिन दोपहर का समय था।
राघव और सोनम कई बच्चों के साथ खेल रहे थे। तभी एकाएक काफी दूर से बैलगाड़ी जैसी आवाज आई। उस बैलगाड़ी की आवाज सभी बच्चे सुन रहे थे। तभी अचानक क्या हुआ, लगा जैसे बैलगाड़ी के बैल बिदक गए हों, कुछ हड़बड़ा रहे हों। अचानक बैल भागते हुए बच्चों की तरफ भागे। यह सब मोती देख रहा था। अचानक मोती अपनी जगह से उठा और भागा। जैसे उसे लगा ये बैल कहीं भागकर सोनम के ऊपर ना चढ़ जाएं। तभी अचानक मोती ने सोनम को बहुत तेजी से धक्का मारा और सोनम दूर जाके कहीं गिर पड़ी और बैल उस मोती के ऊपर ही चढ़ गए और मोती बैलों के नीचे दब गया और मोती के पैरों में काफी चोट आ गई। अचानक सभी बच्चे चिल्लाने लगे और बच्चों की चिल्लाहट देखकर सभी परिवार बाहर आ गए और दादी भी जैसे भागते हुए घर से निकली। मोती, क्या हुआ तुझे? मोती, राघव, सोनम, क्या हो गया? दादी ने देखा मोती के पैरों में बहुत खून निकल रहा है, उसके पैर में बहुत चोट लगी है। दादी ने मोती को अपनी गोद में उठा लिया और बोली, हाय मेरे मोती को क्या हो गया? हाय मोती के पैर में चोट क्यों आ गई? तभी सोनम ने सारी घटना दादी को बताई और सभी गांव वाले भी इस घटना को सुन रहे थे। उन्होंने सुना और मोती की बहुत प्रशंसा की। उन्हें लगा आज मोती ने इस परिवार की रक्षा की है। सही मायने में मोती भी इस परिवार का एक सदस्य बन चुका है। अब मोती को चलने में बहुत तकलीफ होती थी। मोती एक जगह पड़ा रहता था और वहीं से उस परिवार को देखता और वहीं बैठ के ही खा लेता था। दादी भी मोती को वहीं पर ही कुछ ना कुछ दे आती थी और मोती घर के बाहर बैठकर उस परिवार की रक्षा करता और गांव के अंदर किसी को भी आने नहीं देता था। देखा बच्चों, जिस प्रकार मोती ने इस परिवार की रक्षा की, अगर हम भी किसी जानवर को इसी तरह दिल से चाहते हैं तो वह जानवर हमारी रक्षा करता है। हमें हमेशा जानवरों से प्यार करना चाहिए, उन्हें कभी दुत्कारना नहीं चाहिए और ना ही उन्हें मारना चाहिए। तो अच्छी लगी ये कहानी बच्चों? तो इसी तरह बच्चों, हम आपके लिए और नई कहानी लेके आएंगे।